ये है रायपुर स्टेशन।
chhattisgarh का रायपुर स्टेशन। रायपुर शहर अभी चर्चा का विषय बना हुआ है। क्यों चर्चा का विषय बना हुआ है मैं आप लोगों को बताऊंगी। Welcome back to my channel friends. तो रायपुर चर्चा का विषय इसलिए बना हुआ है क्योंकि यहाँ पर एक साथ दो बड़े कथावाचक आए हुए हैं। इस वक्त रायपुर शहर पूरी तरह से भक्ति के रंगों में डूबा हुआ है। तो पहले कथावाचक हैं aniruddh Aacharya जी, जिनकी कथा आरंभ हो चुकी है 19 जनवरी से, और दूसरे हैं बागेश्वर धाम Dhirendra Shastri जी, जिनकी कथा 23 तारीख से 23 जनवरी से 27 जनवरी तक गुड़िहारी के कोटा में होना है। और इनका कथा का टाइमिंग है तीन बज तीन बजे से सात बजे तक। तो हम उनके पंडाल में जाकर देखते हैं। देखिए तैयारी एकदम जोर शोर से चल रही है। श्रमिक पूरी तरह से काम में लगे हुए हैं क्योंकि अब कथा के लिए एक दिन ही शेष रह गए हैं। तो इस सब श्रमिक इसको अंतिम अंजाम देने के लिए लगे हुए हैं, जिससे कि भक्तों को किसी तरह का कोई तकलीफ ना हो। तीन बड़े-बड़े पंडाल बनाए गए हैं जिसमें बैठकर वो यहाँ पर Hanumant Katha का आनंद ले सकते हैं। यहाँ पे उनका Divya Darbar लगने वाला है Dhirendra Shastri जी का, और Hanumant Katha होनी है। तो जो भी Hanumant Katha सुनना चाहते हैं वो Dhirendra Shastri जी के पंडाल में 23 तारीख से आकर 3 बजे से उनका कथा का आनंद ले सकते हैं। और दूसरे हैं aniruddh Aacharya जी, जिनकी कथा Hanuman maidan में हो रही है गुड़िहारी में, और इनकी कथा का टाइम है 1 बजे से। तो इनका कथा स्थल स्टेशन से 1 से 1.5 किलोमीटर की दूरी पर है। आप स्टेशन से उतर के आसानी से कथा स्थल तक आ सकते हैं। तो इनकी कथा 19 तारीख से प्रारंभ हो चुकी है और यहाँ पर भक्त लोग आना शुरू कर दिए हैं और कथा का आनंद ले रहे हैं। यहाँ पे भक्तों की भीड़ शुरू हो गई है। यहाँ पे भी पंडाल बहुत अच्छी तरह से बना दिया गया है और भक्तों के बैठने की उचित व्यवस्था है। थोड़ा सा अभी रायपुर का मौसम बदल गया है, इसलिए जो भी आए अपने ठंडी का कपड़ों का इंतजाम करके आए, क्योंकि मौसम में चेंज आ गया है और ठंड बढ़ चुकी है। तो इस तरह से आप लोग जो भी Shri Bhagwat Katha का आनंद लेना चाहते हैं तो aniruddh Aacharya जी के पंडाल में आइए, और Hanumant Katha का आनंद लेना चाहते हैं तो bageshwar dham के पंडाल में जा सकते हैं। तो इस तरीके से दो कथावाचक एक साथ आए हैं रायपुर में। ये रायपुर वासियों के लिए बड़े ही सौभाग्य की बात है कि दो दो कथावाचक का एक साथ कथा सुनने को मिल रहा है। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, जानकारी कैसी लगी, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा।